ग्राम प्रधान के खिलाफ जंदन ने सड़क पर किया प्रदर्शन यूपी के पीली भीत में ग्राम प्रधान के खिलाफ रोश इस कदर देखने को मिला कि ग्रामिडों ने सड़क जाम कर ग्राम प्रधान के खिलाफ नारेबाजी की दरसल मामला मरोरी ब्लॉक के गाउं डेरम मडरिया गाउं का है यहां बीते दो सालों से ग्राम परधान ने सरकार की सेवाओं के नाम पर लोगों को ठगने का आरोप लगाया है जब टूटे 24 निउस की टीम गाउं में पहुची तो ग्रामिडों ने सडक जाम का नारेवाजी करती नजर आये जिसको लेकर हमारी पूझताज में ग्रामिडों ने ग्राम परधान का भस्तचार उजागर करते दिखे तो योजनाव को लेकर डावा किया जाता है कि अंतियों अजमी के उदय तक उनको योजनाव का लाब दिया जाएगा लेकिन देरम मंडरिया गाउं में जब हम पहुचे तो वहां की इस्तिती देखा गया ग्राउंड जीरो के स्थिती आप देख सकते हैं किस तरीके से यहां पर रोड नहीं है तमाम तरीके के बच्चे हमारी कैमरे की तस्वीरों में कैद हुए है कि बच्चे स्कूल से आ रहे थे रोड पर पानी भरा था कई बच्चे फिसल का गिर गए पैसे दो हमें तो हमने जमीन गिरमी डाली कि अपके जाते हो अपके आमारी आबात हमारा इसाइप बना है विल्टा सीदा वहीं आप मेरे देखेंगे आपको पीछे दिखाएंगे कि यहां पर ग्राम पर्दान के खिलाफ तमाम तरीकी का रोज देखने को मिला है ग्राम पर्दाबाद के नारेवाजी की गई है अग नहीं ग्राम योजनाओं की आड में पर्दान का बंदरवाट सामने आया अब देखना यह होगा कि इस ग्राम पर्दान के खिलाफ रोज के खिलाफ जिला दिकारी से लेकर जिला प्रसासन किस कदर कारवाई करता है या इस योगी सरकार में ब्रेश्टाचार को पलीता लग या नहीं पिलीबी से बिकरान शर्मा की रिपोर्ट